हेलो एवरीवन, नमस्कार। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं फिटकरी के बारे में, जिसे हम पोटास फिटकरी भी कहते हैं। तो ये फिटकरी जो टॉपिक है ये हाई स्कूल इंटर दोनों के ही सिलेबस में आता है और इससे संबंधित प्रश्न हाई स्कूल इंटर दोनों में ही आते हैं और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। फिटकरी का सूत्र पूछ लिया जाता है या फिटकरी बनाने की विधि पूछ ली जाती है। अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो इससे संबंधित प्रश्न कंपटीशन में भी आ जाता है कि फिटकरी का निम्न में से सूत्र कौन सा है या निम्न में से फिटकरी में कौन सा यौगिक पाया जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फिटकरी, जिसे हम पोटास फिटकरी भी कहते हैं, फिटकरी उन दो लवणों को कहते हैं जिनका सामान्य सूत्र इस प्रकार है। तो आप देख सकते हैं M two S O four into R two S O four का whole thrice into twenty four H two O, यानी कि इसमें जो है ट्वेंटी फोर जल के अणु पाए जाते हैं। एम यहाँ पर एक संयोजी धातु है, यानी कि एक संयोजी धातु का अर्थ होता है एक पॉजिटिव चार्ज हो जिस धातु पर, उसे एक संयोजी धातु कहते हैं, जैसे सोडियम और पोटेशियम। तो सोडियम पर एक पॉजिटिव चार्ज होता है और पोटेशियम पर भी एक पॉजिटिव चार्ज होता है, इसलिए इन्हें सोडियम पोटेशियम को एक संयोजी धातु कहते हैं। यहाँ पर आर त्रिसंयोजी धातु है। त्रिसंयोजी धातु का अर्थ होता है जिस धातु पर तीन पॉजिटिव चार्ज हों उसे त्रिसंयोजी धातु कहते हैं। जैसे फेरस, एल्युमिनियम और क्रोमियम, ये त्रिसंयोजी धातु हैं, इन पर तीन पॉजिटिव चार्ज होते हैं। तो जैसे फेरस पर तीन पॉजिटिव चार्ज होते हैं, इसी प्रकार एल्युमिनियम पर भी तीन पॉजिटिव चार्ज होते हैं और क्रोमियम पर भी तीन पॉजिटिव चार्ज होते हैं। इस कारण ये त्रिसंयोजी धातु हैं। तो इस सूत्र के माध्यम से हम फिटकरी सूत्र याद कर सकते हैं। आगे है पोटास फिटकरी बनाने की विधि। तो यानी कि पोटास फिटकरी किस प्रकार से बनाई जाएगी, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं रासायनिक समीकरण दे रखा है K two S O four plus A L two S O four का होल थ्राइस प्लस चौबीस एच टू ओ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं के टू जो है एम के स्थान पर लिया गया है, जो हमारा सूत्र था वहाँ पर एम टू जो है एक संयोजी धातु था, एक संयोजी धातु में पोटेशियम आता है तो हमने यहाँ पर पोटेशियम रखा है। और ए एल टू आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो ए एल टू एक त्रिसंयोजी धातु है जहाँ जो कि हमारे सूत्र में are to है। तो हम अगर सूत्र में एम टू की जगह पर के टू रख देंगे और are to की जगह पर ए एल टू रख देंगे तो हमारा फिटकरी का सूत्र बन जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फिटकरी को किस प्रकार से बनाया गया है। K two S O four plus A L two S O four का होल थ्राइस प्लस चौबीस एच टू ओ की अभिक्रिया करा करके, यानी चौबीस एच टू ओ का मतलब है चौबीस जल के अणु हैं यहाँ पर, तो इनकी आपस में क्रिया कराने पर हमें फिटकरी का सूत्र प्राप्त होगा। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से प्राप्त होगा इनकी अभिक्रिया कराने पर कि जो आपके इस समीकरण में प्लस के निशान हैं इनको हमें हटा देना है और उसकी जगह पर इंटू यानी कि पॉइंट के निशान हमें लगा देना है और हमें समीकरण प्राप्त हो जाएगा फिटकरी का। K two S O four into A L two S O four का whole thrice into twenty four H two O. प्रकार से हम फिटकरी का सूत्र याद कर सकते हैं और उसकी बनाने की विधि को भी आसानी से याद रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर K two S O four plus A L two S O four का होल थ्राइस प्लस चौबीस एच टू ओ, जिसमें से आपको केवल प्लस के निशान हटाने हैं और आपको यहाँ पर पॉइंट लगा देने हैं प्लस के निशान पर। K two S O four A L two S O four का whole thrice twenty four H two O, ये आपका फिटकरी का सूत्र प्राप्त हो जाएगा, जिसे हम फिटकरी का रासायनिक सूत्र कहते हैं। इसे पोटास फिटकरी भी कहते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, हाई स्कूल और इंटर के एग्ज़ाम में आता है अक्सर, इसलिए आप इसे अच्छे से तैयार कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे आने वाले वीडियो को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thanks for watching. Vande Mataram.